रमडीक वाणी जरूर देखे और अपनी आखों के सामने अपने ही हाथों से अपने पुत्र परिवान को नगर के चौक में बेजना पड़ेगा मेरे जीवन निर्माता सद मार्ग दाता सद गुरुदेव शिरी प्रेम सुखजी महराज सहब के पवित्र पावन चरणों में शत्सत बंदन करता हूं उपस्थित धरम प्रेमी बंधुओं मेरी माताओं तथा बहनों आर फोर रिलीजन रिलीजन फोर रिक्वेस्टिग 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 यानि विनति यानि प्रार्थना यानि शुब भावन यानि दिमाग से उतर कर दिल में उतरना अपने हार्ट को एक्टिवेट करना इट इज रिक्वेस्टिग फोर रिलीजन प्रभू के गीत गाने के भाव जब भी उठते हैं तो समझ जाना कि हम भाव जगत में प्रवेश कर चुके हैं देखिए आज दो सब्द बड़े महत्पून हैं उनके उपर चर्चा करूंगा रिक्वेस्टिंग फोर रिलीजन को समझने के लिए और समझाने के लिए एक सब्द है भावना एक सब्द है कल्पना कल्पना एक सब्द है भावना दोनों में देखना हम तो आपने भावना के लिए एक सब्द या एक स्लोगन पढ़ा भी हो सुना भी हो भावना भवनासेनी भावना भवनासेनी कल्पना करम बंधनी भावना भवनासेनी कल्पना करम बंधनी भावना भवनासेनी अगर आप अपनी वर्तमान जिंदगी को यह अपनी जिंदगी के वजूद को गहराई से देखा हो या भापा हो या जाचा हो तो एक सचाई निकल करके आती है उस सचाई के अधार पर एक कोश्चन करूं आप इंद्रियां पावर्फुल होती है या मन पावर्फुल होता है आप कि सोच के बोलना इंद्रियां पावर्फुल होती है या मन पावर्फुल होता है है कभी कोई कुछ बोलता कभी कुछ बोलता है नुकर दोनों ही बोल दो कोई तो सही निकलेगा या यूँ कहूं इंद्रियों में और मन में क्या फर्क होता है ये फर्क जब हम जान जाते हैं तो पता चल जाता है कि कौन कमजोर है और कौन मजबूत है इंद्रियां मजबूर है राइट इंद्रियां मजबूर है मन मजबूत है कैसे ऐसे मन को समझने के लिए चार बातें आप समझ लीजिए मन का पूरा विजन जिसको कहते हैं विजन ओफ माइड मन का पूरा विजन क्लियर हो जाएगा पहली बात मन से चार चीजे जुड़ी है एक इस्मरन इस्मरन सक्ति ये चार सक्तियों की वज़े से मन पावर्फुल है इस्मरन सक्ति जिसको हम मेमरी बोलते हैं इस्मरन सक्ति दूसरी समझ सक्ति एक इस्मरन सक्ति एक समझ सक्ति एक अनुमान सक्ति अनुमान अनुमान लगाते हैं अनुमान तो तुम कुछ भी लगा सकते हो अनुमान लगाना किसी को देख करके कुछ सोचना अनुमान ये भी अनुमान शक्ति जो है ये भी किसकी पावर है मन की पावर है और की स्री है चोथी है कल्पना सक्ति कल्पना इमेजिन हमें इन चारों को समझना है तो पता लग जाएगा कि what is the power of mind कि मन की power क्या है माइंड की power क्या है और requesting की power क्या है यहां पर समझना है क्योंकि requesting बिल्कुल अलग चीज है आप कह सकते कि requesting को आप मन से दूर नहीं कर सकते लेकिन आपको बतला रहा हो जो requesting power है यह मन की power नहीं है यह power of mind नहीं है यह power of inner conscious है जो requesting की जो power है यह power of inner conscious समझने होंगे एक होता है mind एक होती है conscious conscious अगर आप इसकी गहराई में जाओ conscious जो है यह हमारा भाव जगत है यह हमारी भावना की दुनिया है यह भाव जगत है inner conscious इसी के अधार पर क्योंकि जब तक आप मन से जुड़े रहोगे तब तक आप केवल कलपना सक्ती तक ही जा पाओगे इससे आगे जाई नहीं सकते क्योंकि मन की सक्ती ज्यादा से ज्यादा कलपना तक है लेकिन जो भावना की सक्ती है जो भावना भवनासनी की जो पावर है यानि हमारे भवों का जो नास कर दे हमारे कर्मों को जो नस्ट कर दे जो हमारे मोहनिय करम को नस्ट कर दे वह पावर भावना की है वो मन की नहीं है और यह बावर लेकर क्या पैदा हुई है जितने भी हमारे तिर्ठंकर भगवन्त हुई हैं जितने भी केवल ग्यानी संत हुई हैं जितनी भी केवल ग्यानी आत्माई हुई हैं उन्होंने भाव जगत में प्रवेश करके अंतह प्रग्या को जागरित करके इनर कॉंसियस यानि अंतह प्रग्या, अंतह प्रग्या, माइन यानि खोपड़ी, अंतह प्रग्या, यहाँ, अंदर आओ, अंतह का अर्थ होता है अंदर, जो अंदर की प्रग्या है, जो अंतर की चेतना है, जो अंतर की समझ है, जो भाव जगत की समझ है, वो पावर है इनर conscious की इस्मरन सक्ति देखना दोनों को जोड़ना आपकी इस्मरन सक्ति क्या है जो भी आपके सामने घटित होता है जो भी हम इन आखों से देखते हैं जो भी हम इन आखों से देखते हैं देखती वो चीज हट जाती है लेकिन अंदर जो ग्रह जाती है वो आखों की वज़े से नहीं है वो मेमरी पावर की वज़े से क्योंकि स्मरन है वो कोई चीज देखी वो हमें याद रह गई तो यह पावर है स्मरन सक्ती की आख की पावर केवल देखने की है बस और कुछ नहीं आख केवल देखती है इसको मैंने रखना है या नहीं रखना है ये decide कौन करता है ये मन करता है मैंने इस चीज को अंदर रखना है नहीं रखना है ये इसका decision आपके उप पर है यह जरूरी नहीं है कि हर चीज रखने योग्य होती है जो अंतह प्रग्या से जुड़ जाता है वह उसमें से निर्णे कर लेता है कि इस चीज को याद रखने से मेरा जीवन ही खराब होने वाला है आप देखिएगा कि जल्दी आप कि चीज को याद रखते हो आपने बजार में गुरू को भी देखा राइट और बजार में किसी लड़की का या लड़के का सुन्दर चेहरा देखा अंदर कौन रहता जल्दी बताओ देखो गरबड मत करीए अंदर क्या रहता है बजार में आपने मर्श बीज गाड़ी देखी महराजी भी वहाँ से गुजरो है पर वो गाड़ी बार बार थारे अंदर चक्कर लगावे यार क्या गाड़ी थी पतानि कब आवेगे इस्मरन है आखों से तो आपने गुरू को भी देखा है संतों को भी देखा है मंदिर को भी देखा है प्रमात्मा को भी देखा है लेकिन जब जुड़ गए जहां आप वो इस्मरन है आपकी इस्मरन की दुनिया में कौन रहता है इससे डिसाइड हो जाता है कि आप मन के जगत में जी रहे हो या भाव के जगत में जी रहे हो संत को देखकर संत याद रह जाए संत का चलना याद रह जाए संत की यतना याद रह जाए संत किस निर्विकल्प दसा से गुजर रहा है वो याद रह जाए कि यह भाव भाव में चले गए क्योंकि मैंने बोल रहा है आपको कि माइंड आपको हमेशा संसार से जोडता है बाहर की दुनिया से जोडता है क्योंकि इसी के काम का यह यह पावर है यह वर्ड पावर है नो डाउट वर्ड पावर है पूरे इस दुनिया की ताकत है पर लेक देखा होगा कि यह महसूच करना मैंने जो सब्द बोला ना कलपना कर्म बंधनी भावना भावनास्नी इसके उपर टार्गेट करके देखना जब आप किसी अरबपती खरवपती यह जब आप अम्बानी बनने की सोचो गे एक तरफ साधू बनने की सोच ना एक तरफ अम्बा अमबानी बनने की सोचोगे तो वो कल्पना है क्या है वो कल्पना है यह कैसे बना यह यहां तक कैसे पहुंचा मुझे भी अमबानी बनना है और अमबानी बनने के लिए क्या क्या करना है उसको स्टेडी करना उसके उप्र अध्यन करना टार्गेट बनाना मुझे अमबानी ब यह कुछ भी समझदो क्योंकि जिनकी दुणिया में जिसके मस्तिष्क के अंदर धन महत् gross है वह दनवान बनना चाहता है और धनवान बनना ही धनवान बनना ही एक कल पना है क्योंकि Kalम वन यह होता है कि मैं जोड़ू कैसे मैं पकड़ू कैसे मैं ग्रहन कैसे करूँ क्योंकि ग्रहन करने के जब भाव आते हैं जोड़ने के भाव आते हैं पकड़ने के भाव आते हैं तो ये कलपना है संत बनना इसका मतलब है अब छोड़ने के भाव आए त्याग के भावाए हैं ये छोड़ दू देख ली दुनिया क्योंकि आपके दिमाथ में एक बात ठीक तरह से फिट हो जाए ना ये बिडमना है जिसको छोड़ कर जाना है उसे तुम जोड़ रहे हो और जिसे साथ ले जाना है उसे तुम छोड़ रहे हो और जिसे छोड़ कर जाना है उसे हम जोड़ रहें यह बिड़ंबना है पर लेकिन यह माइंड गेम है यह आपके बुद्धी का खेल है और किसी का खेल नहीं तो याद रखना कि इस्मरंग सक्ति कि मैंने याद क्योंकि आपने देखा होगा गंदी बातें बुरी बातें आप को जल्दी से याद रहती है और अच्छी बाते हैं भूल जाते हैं देखते जाओ आप इससे पता चलता है कि मैं कितने पानी में हूँ कि इसलिए में बार-बार आपकी समय को भी चेक करवाता रहता हूँ आपके धर्म ध्यान को भी चेक करवाता हूँ किसी बात पर करवाता हूँ क्योंकि आप लोग तो यह समझते अब 38 मिनिट की समय करी एक जगे एकांत में बैठे माला जाप किया नोकार मंतर की माला फ्री भक्तामर पड़ा बचकाम करता अब करना क्या है अब हम कुछी करें कुछी खाए कुछी बोले कुछ भी करें धर्म ध्यान तो कर लिया ना हमारा यही है सोच आज तक की इसलिए कोई चेंज नहीं आपके जीवन में कोई परिवर्त कर नहीं है समाइक भी आपकी बुरी की समर्तियों को भूलने में सेहोगी नहीं बन रही है बुरी यादों को भूलाने में सेहोगी नहीं बन रही है आपकी समाइक समाइक की माध्यम से आप बुरे को भूलना नहीं सीख रहे हो अरे कम से कम एक मर्यादा रख लो कि एक साल में जितनी बुरी बाते हैं उन बातों को छोड़के बाती पिछली बातों को भुला दूंगा करो संकल का एक साल के धितर जो भी मेरे साथ बुरा हुआ है वो तो याद रखूंगा लेकिन एक साल पहले जो भी कुछ बुरा हुआ है उसे मैं भूल जाओंगा छोड़ूंगा मैं मैं स्रावक बनूंगा क्योंकि एक साल तक का जो याद रखता है वही स्रावक होता है क्योंकि एक साल के भीतर भीतर उसे भुलाना ही पड़ेगा स्रावक पद को अगर जिंदा रखना है तो भुलाना ही पड़ेगा जो भी बुरी यादे हैं उनको भुलाना ही पड़ेगा अगर तुम स्रावक बने रहना चाहते हो तो संत बनने के लिए तो हर रोज की बुरी बात भूलनी जरूरी है जो भी कुछ मेरे साथ आज हुआ है उसे भूल जाना ही संतत्व है स्रावक के लिए बुरी बात को याद रखने का केवल कितना समय दिया कि एवल एक साल का समय आपके पास दो साल पहले जो भी हुआ है उसे याद नहीं रखना अगर याद है तो हम स्रावक नहीं है इतनी ताकत आपके अंदर कि रोज समायक रोज प्रतिकर्मन करने वाद के बावजूद भी आप देखा करो आपकी मेमरी में दो साल तीन साल चार साल की बात डिलीट हुई है नहीं नहीं हुई बोलो ना नहीं हुई ना वहरे पकड़े रखोगे रखो पर लेकिन इतना मुझे बता दो बुरी बात को याद रखने से तुम्हें फाइदा क्या है तुम जब मारवाडी हो जब तुम जैनी हो तुम्हें फाइदे का धंदा पसंद है तुम्हें एक बात जरूर पूछना चाहता हूँ कि बुरी बातों को याद रखने में फाइदा क्या है अगर कुछ फाइदा ह तो रखो बुरी बातों को याद रखने से तुम अगर संतुलित रहते हो संभाव में रहते हो तो रखो क्योंकि बुरी बातों को याद रखने वाला व्यक्ति कभी भी संभाव की साधना संता की साधना करी नहीं सकता समाय करी ही नहीं सकता प्रतिकर्मन समवत्सरी वो मना ही नहीं सकता भूलना पड़ता इस्मरंश सक्ति कि भूलिये तो कहें कि भूले कैसे मैं एक बात बोलूं जिन्नों ने आपके साथ बुरा किया हो उन लोगों की संख्या केवल डबल अंकों में ही होगी यह मेरा अनुमान है मैं जो बोलना उसके उपर गोर करना आपके साथ जिन्नों ने बुरा किया है उनकी संख्या केवल डबल अंकों में होगी लेकिन जिन्नों ने आपके साथ अच्छा किया है उनकी संख्या कई अंकों में हो सकती है कि नहीं समझें कि दो अंक यानि एक दो तीन निन्यानवे तक तो दो ही अंक होते ना हंड्रेड के बाद ही तो तीन अंक होते हैं हजार में जाओ तो चार अंक होते हैं अब मैं कितने अंक बढ़ाओं और देखो एक दूसरी बार जिसने आपके साथ पांच बार बुरा किया है अगर तुम गहराई में जाओगे तो उसने 15-20 बार तुम्हारे साथ अच्छा भी किया होगा गोर करना मैं जो बोल रहा हूं आपको जिसने आपके साथ पांच बार बुरा किया हूं पांच बार भी बुरा किया है उसने कभी न कभी आपके साथ कई बार अच्छा भी तो किया होगा लेकिन हम अच्छे को भूल जाते हैं और बुरे को पकड़ के बैठ जाते हैं पिर भी हम अपने आपको स्रावत कहते हैं फिर भी हम मानते हैं कि Weise region for requesting requesting यानि यह जो प्रार्थना है यह जो आप भक्तामर का जाब करते हो प्रतिकर्मन करते हो समाई करते हो जो भी हम साधू बंदना पड़ते हैं जो भी हम पेशठिया यंत्र की साधना करते हैं तिर्थंकरों की पूजा करते हैं लोगस का पाठ करते हैं यह आप इन कि जो कित्रम में आपका ध्यान पेंद्रित करना चाहता हूं कि अगर बुरी बातों को याद रख रखा है आपने अपनी इसमर्ती में संजो के रखा हुआ है तो इसका लाब क्या है आपका नुक्सानी हो रहा है सच कह रहा हूं बुरी बातों को याद रखने से आपकी समायक एक दम आपके 48 मिनट भी व्यर्थ चलते हैं यह भाव नहीं एक होती है समझ सकती हां समझ यह भी आपकी पावर आफ माइन आई मैं समझ किसको कहते है एक तो किसी बात को गलत समझना था क्योंकि यह समझ सकती है जो कभी कभी क्या होता है जो मैं आपको समझ चाहता हूं वो ना समझ के कुछ और समझ लेना यह होता है या नहीं होता है और यह सब तुम्हारे उपर है मेरे उपर तो नहीं मैं तो बोल रहा हूं और पता नहीं मेरी बातों के कौन कितने कितने अर्थ लगा रहा हो तो तुम जानो लेकिन ये समझ सकती है आपके पास तुम एक बात के कितने अर्थ निकाल सकते हो ये तुम्हारी पावर है समझ सकती है समझ सकती सही समझना और गलत समझना ये दोने ही उसी समझ में आती है समझ सकती के दो रूप है एक तो सही समझना जो है वो समझना एक वो है जो नहीं है वो समझना जो है ही नहीं वो समझना क्योंकि कभी कभी आप अपनी समझ सकती से वो अर्थ निकालने लग जाते है जो उसका आप लोग करते हो हाँ हाँ मैं कुछ समझाना चाहता हूं तुम कुछ और समझ रहे हो और जितने भी जने आ रहे हैं ना मेरे प्रवचन का हर कोई अपने अपने धंग से अर्थ निकाल रहा है यह भी समझ सकते हो कि महाराज उसको पर टॉंट मार रहे हैं महाराज ने आज उसकी उतार दी मैं तो तुम्हारी उतार रहा हूं तुम कहें कुछ के चक्र में पढ़े हो कि उसकी उतार रहा हूं मैं तुम्हें सुना रहा हूं मैं उसकी नहीं सुना रहा हूं पर लेकिन समझ है कुछ का कुछ आर्थ निकालते हुआ आपको पता नहीं मै एक बार मैंने परवचन किया, दूसरे दिन आया, कहा कि गुरु महराज वही परवचन दुबारा सुनाओ, क्या मात हुई, भई, मैं समझा नहीं, वही परवचन जो कल सुनाए था, दुबारा सुनाओ, अरे भई, मैं बता तो सही क्या, कि महराज कल का परवचन बड़ा गज पुछा कि बात क्या है कि गुरु महराज कि कल के परवचन में आपको मालुम है कि कि आपने सिद्धा हाथ कितनी बार उठाया उल्टा हाथ कितनी बार उठाया ये गर्दन यहां कितनी बार आई औरे राग राग ये गर्दन यहां कितनी बार आई आप कितनी बार आगे आए कितनी बार कीछे गई मैं मुझे तु याद नहीं मैं तो मस्ता सुना नहीं कि हम खेला और गुरु महराच आपके हाथों के आपके एक्षन के सम्मेने नंबर लगाए और नंबर ठिट किये फिर मैंने लोट्री खरीदी और मालू में गुरु महराच पचास हजार रुपे का फाइदा हो गया और लोजी जैसे मैं यहाँ जुआ खुलवाने के लिए बेठा हुआ हुँ या मैं लोट्री खिलवाने के लिए बैठा अब जिसकी सेशी सोच है वो उही तो करेगा जिसकी जैसी जैसा जिसका दिमाग और वो जान ही है सकता है हर को अपने फाइदे की ढूंडता है और फाइदा वही जो माइंड स्वार्थी माइंड है आपका दिमाग का जो है वो स्वार्थी है वो केवल अपने मतलब की बात सुनने को समझने को तैयार रहता है वो यह नहीं जानता कि आत्मा की चर्चा हो रही है या भगवान की चर्चा ह हो रही है यह कल्यान की चर्चा हो रही है उसको इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है जिसकी जहां तक समझ है वह वहीं तक उस बात को समझता है उसका वह अर्थ निकालता है मैं गजब की बात बताओं में इतिहास की घटना बतला रहा हूं मेरे जैन नगर मेरेट से लोग आये हुए है वहाँ पर एक मेरे अराध्ये महा तपस्वी राज निहाल चंजी महराज वहाँ वर्सों तक साधना करी बड़ी उत्तम आत्मा रही है 21-21 निर्जल उप्वास उन्होंने किया है बेले-बेले तेले-तेली की अनेक उप्वास उन्होंने किया है तो अभिकांस उनका जो विहार छेतर था विच्रम छेतर था उत्तर प्रदेश दिल्ली हर्याना में पंजाम में ज़्यादा था तो एक बार उत्तर प्रदेश में यूपी में अमी नगार अमी नगर सराय एक जगे है वहां से बिहार करके दूसरे गाओं की तरफ जा रहे थे एक सटोरिया सटोरिया समझते हो सट्टा लगाने वाले वह उनके पीछे पड़ गया वह जहां जावे वहीं जावे जहां बैठे वहीं बैठे लेगे है बाब्बा जी प्रेशा आए पथा निकासे पीछे पड़ी गया है गुरुझी है हाँ भाई दया पाल मंगल पार सुन नहीं गुरुझी इंड़े माला ले नहीं गुरुझी माला के लिए तो आयोपी हो जो माला ले शमाएक समाइक भी ना करे पीचे पड़ गया टो आखे लाल हो गई किन की बाबा निहाल की आखे लाल हो गई आखे जैसे लाल हो बस गुरुजी बढ़ गई उसने तुरंत जैसे λाल आख देखी ना तो लाल मिरच भर ली लाल मिरच भर ली और उसमें उसने प्रोफिट कमाया कमाल की बात है भीया मैं सच कहता हूं इन जुवारियों से और सटोरियों से जितना हम बचके रहेंगे उतना अच्छा है पर लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो आतम कल्यान के लिए आते हैं क्योंकि आतम कल्यान के बारे में वही सोचेगा जो भाव जगत में आता है माइंड में नहीं क्यों माइंड तो कभी भी तुम माइंड कर जाते हो सच कहता हूं मैं दो सब्द उल्टे बोल देता हूं तो तुरंत माइंड कर जाते हो आप माइंड समझ गे ना आप हाँ, mind करना, यानि छोटी-छोटी बातों को mind कर जाना, छोटी-छोटी बातों को लगा लेना, छोटी-छोटी बातों पर विदक जाना, यह mind करना बोलते हैं, यह दिल करना नहीं बोलते हैं, इसको heart करना नहीं बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, mind कर गया, क्योंकि mind of mind ऑनुमान, ऑनुमान भी कौन लगाता है? मैंंड लगाता है। देखो अनुमान अच्छा भी होता है, अनुमान बुरा भी होता है। लेकिन आप अनुमान बुरा जल्दी लगाते हो। अच्छा लगाते नहीं क्योंकि कोई negativity अंदर भरी पड़ी है तो आप अच्छा अनुमान लगाओगी कैसे किसी गाओं में गए दूर से जंडा देखा कोई तो तुरंत आप अनुमान लगा लेते हो न को मंदिर है राइट जंडों से भी अनुमान लगा देते हो आप कि इसका मंदिर होगा यह इसका मंदिर होगा अभी आपने किलियर देखानी है जंडे को अभी उसके रंग नहीं देखे लेकिन आप समझ जाते हो जंडा है तो कोई ना कोई धर्मिस्थान है अब तो पार्टियों के जंडे होने लगे भाईया पहले पार्टियों के जंडे नहीं होते थे अब तो अपने अपनी पार्टी का अपना अपना जंडा है जंडा भी और एजंडा भी है सबका जो जंडा रखता वो एजंडा जरूर रखता है और एजंडा जो होता है वो कल्यान का कम होता है स्वार्त का जादा होता है ये जंडा और एजंडा ये दोनों अलग अलग चीज है पर आपको बतला रहा हूं कि जंडे को देखकर के अनुमान लगाना मंदिर है कोई धर के बारे में अनुमान लगाया मैं इतना क्रोध कर रहा हूं मैं मर के कौन सी दुरगती में जाओंगा कभी अनुमान लगाया मैं इतना लालच में पड़ा हूं मैं मर के जाओंगा कहां अनुमान लगाया अपनी बुराईयों को देखकर बुरा होने का अनुमान लगाया अपने मेरे अंदर इतना क्रोध बढ़ रहा है मैं कहां पर इसका भुक्तान करूंगा अनुमान लगाया अपने आपने ये तो अनुमान लगा लिया कि इस बंदे ने इतना धोखा दिया है ये आगे और भी बड़ा धोखा देगा ये तो अनुमान लगाया है आपने इस बंदे ने एक बार मेरे साथ बुरा किया है आगे कितना बुरा करेगा ये तो अनुमान लगाया है आपने लेकिन ये नहीं सोचा है कि मैंने इसके साथ इतना बुरा किया है मेरे साथ कितना बुरा होने वाला है या अनुमान लगाया अपने अनुमान देखना अनुमान से भी कल्यान होता है अनुमान से भी बुरा होता है बुरा सोचोगे किसी के बारे में तो आपका ही बुरा होने वाला है सच कहता हूँ अनुमान लगाना है तो अच्छा लगाईए किसी को दुखी देख करके ये भी तो अनुमान लगा सकते हो ये व्यक्ति पतानी अपने पिछले असुब करम का फल भुगत रहा है और किसना कोई ना कोई बुरा करम किया है तबी इसका फल भुगत रहा है आप उसके बुरे को देख कर अपने आपको बुरे से बचाने का प्रियास तो कर सकते हो ये अनुमान लगाना आप मैं सच कहता है मेरे बंधू है ऐसा अनुमान लगाना बहुत बड़ी बात है कल्यान परक अनुमान लगाना बहुत बड़ी बात है अब दूसरी बात है चोथी पावर है कल्पना सक्ति की कल्पना मैं यहां दुबारा फिर आया हूँ जहां से चला फिर दुबारा आये कल्पना आपको मालू है कलपना करने से क्या हो सकता है केवल कलपना करने से केवल कलपना करने से आप साथ भी नर्क में जा सकते हैं कुछ भी करने की जुर्थ नहीं है केवल कल्पना करने से और इसका सबसे बड़ा उधारन क्या है तंदुल मत्ष अगर आपने पढ़ा हो सुना हो तंदुल मत्ष कल्पना ही तो है वा और तो कुछ नहीं है आप ये सोचिए कि जिसका स्रीर केवल चावल के दाने जितना गोर करना तंदुल किसको कहते है चावल को कहते है तंदुल चावल को कहते है और मत्ष इसलिए कहते है वो जो तंदुल मत्ष है उसका शरीर जो है चावल के दाने जितना है और मालूम है उसकी उमर कितनी है एक अंतर भूरत की 48 मिनत की छोटी उमर छोटा शरीर और छोटी सोच इन तीनों का संयोग मिला एक तो उमर छोटी 48 मिनत हैं क्या अंतर महुरत की उमर उसकी और तंदुल मत्ष जो मगर मच की पलकों पर जिसका जनम होता है उसका पर बेठा रहता है मगर मच को नीद आती है जो जाता है जब मगर मच सांस लेता है तो पानी अंदर जाता है जब सांस छोड़ता है तो पानी बाहर आता है पानी के साथ कई मचलियां अंदर आती है जब साथ छोड़ता है तो कई जो मचलियां अंदर गई है वो मचलियां बाहर आ जाती है और आपने देखा होगा जब तक मगर मच की आख खुली रहती है तंदुल मच को कुछ भी दिखाई देता नहीं क्योंकि सटर उठा हुआ है यह आखे क्या है हमारा सटरी तो है ना हां वो दुकान वाला सटर यह सटर है अब यह वो यहाँ यहाँ पर बैठा हुआ है अगर आख खुली है तो पीछे गया ना जैसी आख बंद हुई बाहर खुली हो मगर मच की उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता मगर मच की आख बंद हो जाती है तो उसे सब कुछ दिखाई देता है अगर उसकी मगर मच की आख खुली हो तो उसे कुछ नहीं दिखाई देता पीछे रहता है जब मगर मच सोता है तो नेचुरली है उसकी आ बार जाते हुए देखता है वो छोटे से छोटे पाउं होते वो दबाता है अब एक क्या कर रहा है क्या कर रहा है देख कितनी त्यारी त्यारी चिक्नी चिक्नी मचली आई और सब बाहर निकल गई भागल है क्या अब देखना कल्पना क्या है कि अगर इस मगर मच की जगे मैं होता यह कल्पना है अगर इस मगर मच की जगे मैं होता क्या मजाल एक भी मचली जिन्दा चली जाते केवल इसी के अधार पर मरकर सात्वी यहां पर हमें रुखना मेरे स्रावओ को आपको भी और मुझे जासकता हूँ यह मस सोचना मैं साधू करने वाला तपस्वियों तो मैं नरक में नहीं जा सकता सोचना भी मत यह भी मत सोचना कि मैंने सवा क्रोड बार नोकार मंत्र का जाब कर लिया तो नरक में तो मुझे जाना ही नहीं है काय को जगडे में पढ़ रहे हैं एसी गलत फैमी में मत पढ़ना क्योंकि हम संतों ने तुम्हें यह भड़का रखा है दे रखा है एक बार सवा लाक बार नोकार मंत्र पढ़ ले तिरी नरक का बंधन क सवा लाक तो क्या सवा क्रोड बार भी नोकार मंत्र पढ़ लोगे तो भी नरक में जाने से बच नहीं पाओगे नरक से तो जब बचोगे जब किसी को सताने की भावना से दूर हटोगे तब जाओगे स्वर्ग में कभी सोचा आपने भावना से मिलती है मुक्ती कल्पना से होता है निदान हां निदान समझते होंगे हां तीन सल्लें हैं तीन काटें हैं जिसमें एक ये भी काटा है निदान सल्ले कल्पना से यह कल्पना करते हैं वो चिड़े को चिड़िया के साथ खेलते हुए देखा तो द्रोपती ने कहा मैं द्रोपती ने देखा कि एक, दो, तीन, चार, पाँच मर्दों के साथ औरत मोज उड़ा रही है तो उसने एक कल्पना कर ली कि अगले जनम में मुझे भी पाँच-पाँच पती मिले यही तो कल्पना है मैं भी मोज ब्रम्दत चक्रवर्ती ने सनत कुमार चक्रवर्ती को देख करके उसकी महरानी की सुंदर्ता को देख करके यह सोचने लगा कि कमाल है, किस्मत है देखिए, वो साधू बना हुआ है वो साधू का जीवन जी रहा है और उसके बाद सनत कुमार चक्रवर्ती की महरानी को देख कर एक मन में ये भाव उठ गया कि क्या कोमल है क्या सौंद्रिया है इस सौंद्रिया का पान में अगले जनम में करू तपस्या के अंदर ये निदान कर गया ये कल्पना है भविश्य की शुक्की कल्पना कर गया मैं ऐसी मोज में रहू मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं बुरा लग सकता है आपको आपके मन में कभी एक ख्याल आया कि मेरा करजा चुकाने के लिए मेरा जो मैंने दिया है उसको चुकाने के लिए मेरा करजा चुकाने के लिए कोई अपना घर बेचने को मजबूर हो रहा है तो आपके दिल में एक भाव आया कि मेरा करजा चुकाने के लिए इसको अपना घर बेचना पड़ रहा है अगर इसने मेरा दिया हुआ पैसा नहीं दिया तो मुझे को कोई जादा फर्क पड़ने वाला नहीं है तो कम से कम मैं इसका घर नहीं विकने दूँगा आपके मन में कभी भाव आता है कभी ये दिल में आता है आप ये बोल दे तो चाहे तो अपना घर बेच चाहे तू कुछ भी कर मुझे मेरा पैसा चाहिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए आप इतने निर्दई हो जाते हो आप इतने दयाहीन हो जाते हो कि तुम्हारा कर्म शुकाने के ल इस दूसरा बर्बाद हो जाए तो हो जाओ कि अंहें अपने अपने आपको हसाने के लिए किसी को रुलाओंगा नहीं कभी आया आपके दिल में कि कोई रोए और उनके आशुआ पर मैं हसू यह पाप में अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं करूंगा मन में ऐसे भाव आये कि नहीं आया आपके अंदर अगर आये हैं तो सच्चे श्रावक हो आप सच्चा संत हूं मैं यह भाव कि अपने आपको हसाने के लिए मैं किसी को रोने नहीं दूँगा यह मेरा संकल्प है मैं अपने आपको जीवत रखने के लिए किसी की जिंदगी को खत्रे में नहीं डालूंगा यह मेरा संकल्प है इस तरहे का संतल्प रखना ये भाव है ये इनर कॉंसस है मैं आपको बोलो मैं प्लीज मैं ये कह रहा था एक कभी ने कितनी सुन्दर भावना भाई है गोर करना हमारे हाथ में जो फूले हैं गोर करना हमारे हाथ में जो फूले हैं पत्थर ना हो जाए हमारे हाथ में जो फूले हैं पत्थर ना हो जाए महले की किसी बेवा का दामन तर न हो जाए महले की किसी बेवा का यानि मजबूर किसी बेवा का दामन तर न हो जाए दर्खतों को अगर काटो तो इजाजत लो परिंदों से दर्खतों को अगर काटो दर्खत समझ गया आप? पेड़ों को, दरखतों को अगर काटो तो इजाजत लो परिंदों से, कहीं अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए, कहीं अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए, ये मन में भावना रखना, दूसरी फिलिंग आपको लाने, दूसरी फिलिंग आपको देना चाहता जो भावना के जगत में प्रवेश करता है जो भावना के संसार में विचरन करता है क्योंकि एक बात आपने दिल में जचा लीजिए भाव जगत में आए दिना आप कभी समाय कर ही नहीं सकते एक बात अपने दिल में जचालो आप भाव जगत में आए दिना आप कभी प्रती कर्मन कर ही नहीं सकते हो ही नहीं सकता जी भाव जगत में आए दिना आप कभी श्रावक बन ही नहीं सकते श्रावक भी नहीं बन सकते आप इंसान नीनी बनोगे तो स्व्रावक कहां से बनोगे आप भाव जगत में आए दिना में संत बनी ही नहीं सकता और जिन्होंने बुलंदियों को छुआ है जिन्होंने मुक्ति को प्रात किया है वो भाव जगत में प्रवेश करने के बाद माइंड से बाहर निकलने के बाद, मन से पार जाने के बाद, इनर कॉंशस में प्रवेश करने के बाद, अंतहर प्रग्यास से साखशाथ कार करने के बाद, वो प्रवेश करते हैं, गोर करना, चार लाइने और दे रहा हूं आपको, एक कवी ने क्या कहा, वो, वो कौन, वो त अपने केमरे से केमरा है उसके पास आप तो केवल सीशी केमरा लगाते हो कि लेकिन उपर वाले का भी सीशी केमरा बड़ा रिवोलिंग है रिवोलिंग समझे वाग उससे कुछ बच नहीं सकते इस केमरे के उपर तो आप कपड़ा भी डाल सकते हो इसका मुँ उपर भी कर सकते हो इसको तुम बंद भी कर सकते हो लेकिन उसका केमरा कभी यह उस केमरे की याद करना और यह गोर करना वो अपने केमरे से जिन्दगी के सीन लेता है वो अपने चाहने वालों के दुखडे बीन लेता है वो अपने चाहने वालों के दुखडे बीन लेता है कभी भूले से बेटी को गर्भ में तुम मार मत देना कभी भूले से बेटी को गर्भ में मार मत देना क्योंकि बेटी मारने वालों के बेटे चीन लेता है बेटी को मारने वालों के बेटे चीन लेता है जिनके यहां बेटे नहीं होते उन्होंने कभी न कभी किसी के बेटे मारे हैं बेटियों को मारा है बेटियों को मारना ही सबसे बड़ा पाप है यह नौरात्रे चल रहे है देवियों के में तो समझ में नहीं आता तुम देवियों की पूजा करते हो और देवी को ही मार देते हो क्या विडंबना है घर में जब नोरात्री की पूर्णा हुती करते हैं तो कई लोग कन्याओं को जिमाने के लिए कन्याओं को बुला बुला कर किलाते हैं छोटी-छोट सिमी में या नौवी की कढ़ाई करने के बाद छोटी-छोटी कण्याओं को बुला करके लाए जाता है बिना बेटियों के खिलाए वो नो दिन का अनुष्ठान पूरा नहीं होता है तो कभी एक ख्याल नहीं आजा आपके अंदर हम थोड़े से में यही सोच लेते नहीं और मुझे बहुत दुख होता है जब बेटी का जनम होता है तो आपके चेहरे पे खुशी नहीं होती और बेटे का जनम हो जाए गुरु माराज बड़ी किर्पा तो पहले भी थी अब कौन सी विश्यस हो गए यह जो आपके चेहरे के रंग बदलते रहता है ना बदलते हुए रंग को बेटियां बड़ी नजदी किसे देखते हैं उनका दिल दोखता है बिना बेटियों के कभी बेटे पेदा हो भी नहीं सकते यह बेटियों की करामात है देवियों को भी पेदा करती है और देवताओं को भी पेदा करती है इस चीज के उपर आप लोग अवस्य धान रखें भाव जगत में प्रवेश करना है अगर आप requesting power को महसूस करना चाहते हो religion for requesting अगर इस चीज को महसूस करना चाहते हो तो आप अपनी अंतहर की समवेदनाओं को जगाने का प्रियास कीजिएगा समवेदन सील बनियेगा किसी के दर्द को महसूस करने की काबलियत प्रगट कीजिएगा सच कहता हो आप चलते फिरते प्रमात्मा बन जाओगे किसी के दर्द को महसूस करने वाला जो दर्द मंद होता है वही इस धर्ती पर फरिष्टा होता है वही देवता होता है वही साधू होता है वही स्रावक होता है वही भक्त होता है जो किसी के दर्द को महसूस नहीं करता है वो कुछ भी नहीं होता है होता है तो सिर्फ सेतान होता है होता है तो दरिंदा होता है होता है तो सिर्फ दर्द होता है बस आपके religion का एक ही फल है कि हम दर्द बने जितनी मात्रा में आप हम दर्द बनोगे उतनी मात्रा में आप पवित्र हो जाओगे प्रेम हमें पवित्र बनाता है प्यार हमें पवित्र बनाता है नफरत हमें गंदा परती है दुर्भावना हमें गंदगी से भर देती है बस इतना कहता हूं अंबानी बनने की बजाए कोई संत बनने के भाव जागने चाहिए आपके अंदर क्योंकि अंबानी बनोगे तो पता नहीं कितने पाप करने पड़ेंगे लेकिन अगर संत बनना है तो कितने पाप छोड़ने पड़ेंगे पाप छुट गाएंगे पाप छुटते ही आप संत बन सकते हो अगर सचे संत बने तो अरिहंत भी बन सकते हो गारंटी है इस बात की पर लेकिन अगर आपने बहुत बड़ा दुनिया की दृष्टी में बनने की कोशिश करें तो पता निक कितनों को कुचलना पड़ेगा कितनों को छोटा समझना पड़ेगा कितनों को छोटा करना पड़ेगा तब जाकर के आप बड़े बन सकते हो तो प्लीज अगर हमारे अंदर सवेदना है तो हम ये भाव भाएं कि नई बड़ा बनना है तो अंदर का बनना है बड़ा बनना है तो अंदर भगवान को बेठाना है अंदर सेतान नहीं बेठाना अंदर के प्रमार्तमा को याद करना है समय हुआ आपका